नमस्कार दोस्तों, Darbhanga Rocks में आपका स्वागत है। दरभंगा एयरपोर्ट से उड़ान की तारीख तय होने के साथ ही, बुकिंग शुरू होने के साथ ही अब एयरपोर्ट को नया थाना मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, जो केओटी थाने से अटैच था पहले दरभंगा का एयरपोर्ट, अब इसका इंडिपेंडेंट स्वतंत्र थाना बनाने की कवायद शुरू कर दी गई है। जी हाँ दोस्तों, दरभंगा एयरपोर्ट से जैसे ही उड़ान शुरू होगी तो आने वाले दिनों में अब दरभंगा एयरपोर्ट का खुद का थाना होगा, खुद का police station होगा। और इसके लिए दरभंगा के कमिश्नर और एसएसपी ने बाकायदा मुख्यालय को चिट्ठी लिख करके एयरपोर्ट थाना बनाने की सिफारिश कर दी है। अपनी तरफ से प्रशासन ने, दरभंगा की पुलिस ने अपनी तरफ से यह प्रक्रिया शुरू कर दी है। तो आने वाले दिनों में दरभंगा को एयरपोर्ट का अपना थाना होगा और एयरपोर्ट थाने पर सालाना खर्च का भी ब्यौरा जारी किया गया है, जो कि एक करोड़ अट्ठारह लाख के आसपास बैठेगा और इसका प्रस्ताव भेज दिया गया है मुख्यालय को। तो पटना में मुख्यालय को भेज दिया गया है और उम्मीद है कि ये प्रक्रिया अब शुरू हो गई है, तो जल्द ही यहाँ पर। और पूरे प्लानिंग ये है कि एक पुलिस निरीक्षक, दो पुलिस अवर निरीक्षक, चार सहायक पुलिस अवर निरीक्षक, दो हवलदार, आठ सिपाही और दो पुलिस चालक की तैनाती की जानी है। और इस ये आठ किलोमीटर के क्षेत्र में ये थाना फैला होगा। और कमिश्नर के साथ साथ एसएसपी बाबूराम ने भी अनुशंसा पत्र के साथ नक्शा भी एडीजीपी विधि व्यवस्था को भेजा है, यानी लॉ एंड ऑर्डर के जो एडीजीपी हैं उनको भेजा गया है, ताकि ये थाना वहाँ से जब अप्रूवल आ जाएगा उसके बाद ये थाना बनाने की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। क्योंकि जब उड़ान शुरू होगी, दरभंगा एयरपोर्ट पर प्रेशर होगा, तो बहुत सारी सुरक्षात्मक व्यवस्था, विधि व्यवस्था को देखने के लिए एयरपोर्ट की ज़रूरत पड़ेगी। और इसमें पटना, फ़िलहाल पटना एयरपोर्ट पर बीएमपी के तेरह जवानों को सीआईएसएफ की ओर से ट्रेनिंग दी गई और टोटल चौहत्तर जवान को ट्रेन करके यहाँ भेजा जाना है। और पिछले महीने से ही ये ट्रेनिंग चल रही है, तो यानी टोटल चौहत्तर जवान दरभंगा एयरपोर्ट में फ़िलहाल तैनात किए जाएंगे, जिसमें तेरह बीएमपी के तेरह जवानों को यहाँ पर सीआईएसएफ की तरफ से फ़िलहाल लगाया जा रहा है। लेकिन थाना ज़रूरी हो, बन, थाना सिविल, चूँकि सिविल मामला रहेगा तो थाना ज़रूरी रहेगा। और इस थाने में, एयरपोर्ट थाने में बुच्चामन, बसैला, गोपालपुर शहर और वार्ड नंबर तीन के बेलादुल्ला मोहल्ला भी इसमें शामिल किया जाएगा। और इसके अलावा वासुदेवपुर पंचायत का जो महेश पट्टी और वासुदेवपुर गांव है उसको भी इस थाने में शामिल किया जाएगा। तो यानी कि प्लान बड़ा है कि दरभंगा एयरपोर्ट का जब विस्तार होगा या फिर यहाँ से जब उड़ान शुरू होगी तो बहुत सारी चीज़ें जो है वो उसको देखा जाएगा। इसलिए क्योटी जो है यहाँ से करीबन 10 से 12 किलोमीटर दूर है क्योटी, और उसी से यह अभी अटैच है फ़िलहाल, जो कि काफ़ी डिस्टेंस पड़ता है। तो लेकिन जब ये उड़ान शुरू होगी और यहाँ पर गतिविधियाँ जब ज़्यादा होने लगेगी तो उस समय कानून व्यवस्था को बरकरार रखने के लिए या अपराध को नियंत्रण में रखने के लिए बहुत सारी चीज़ों को ध्यान में रख के इस एयरपोर्ट थाने की जो है रूपरेखा तैयार की गई है और इसकी पूरी तैयारी कर ली गई है। कितना बजट होगा, कितना क्षेत्रफल होगा, इसमें कितने पुलिस कॉन्स्ट, कितने इसमें पुलिस कर्मी होंगे, सारा कुछ इसकी, इसका जो है वो बना करके भेजा गया है मुख्यालय को और उम्मीद है कि वहाँ से अप्रूवल जल्द ही आ जाएगा। हालांकि कुछ समय लग सकता है इसके गठन में, लेकिन ये प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। तो दरभंगा में अब एयरपोर्ट जैसे ऑपरेशनल हो रहा है तो अब एक थाना भी आपको देखने को मिलेगा जो एयरपोर्ट को डेडिकेटेड होगा। और ये चूँकि सुरक्षा का मामला होगा इसलिए इस थाने, एयरपोर्ट थाने को जो है वो बहुत ही प्राथमिकता के साथ बनाया जाएगा और इससे जो है वो काफ़ी लाभ होने की उम्मीद है। खास करके जो क्योटी पर लोड है उसका लोड कम होगा और एयरपोर्ट का एक डेडिकेटेड थाना होगा जिससे कि लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने में आसानी होगी भविष्य में। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे। आप देखते हैं Darbhanga Rocks. हम लगातार दरभंगा एयरपोर्ट से जुड़ी हुई महा कवरेज आप तक लाते रहें, आगे भी लाते रहेंगे जब तक कि दरभंगा एयरपोर्ट से उड़ान संभव नहीं हो जाता और जब तक कि यहाँ से जो है वो पहली फ़्लाइट शुरू नहीं होती। और हम लगातार ये हर एक खबर, छोटी बड़ी तमाम खबर अब तक लाते रहे हैं और आगे भी लाते रहेंगे, क्योंकि ये ऐतिहासिक पल है दरभंगा के लिए, मिथिला के लिए और 22 ज़िले जो उत्तर बिहार के उनके लिए। तो आने वाले दिनों में आपको दरभंगा एयरपोर्ट से उड़ान भी देखने को मिलेगी और एयरपोर्ट का अपना एक थाना भी देखने को मिलेगा। तो दोस्तों उम्मीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आपने इस वीडियो को देखा, शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।